चुरू करें आज मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी की आम आदमी पार्टी विधायक दल के साथ मीटिंग थी और उसमें लगबग सभी विधायकों ने अपनी अपनी बात मुख्यमंत्री जी के सामने रखी मोटे तोर पे ये बात थी की भारतिय जनता पार्टी को अगर किसी पार्टी से समस्या है तो सबसे जादा आम आदमी पार्टी से है जितने मुकदमे आम आदमी पार्टी के विधायकों पे हुए आम आदमी पार्टी के मंत्रियों पे हुए और जिस तरीके से अब आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफतार करने की तैयारी है साफ है कि अगर भारतिय जनता पार्टी और प्रधान मंत्री जी को किसी से डर है सत्ता का तो वो अर्विंद केजरिवाल है और वो चाहते हैं किसी तरीके से दिल्ली की सत्ता से अर्विंद केजरिवाल को हटाया जाए इलेक्शन लड़के देख लिए तीन तीन चुनाव के अंदर भारती जनता पार्टी हार चुकी है अब ये बाद जान चुके हैं कि अगर अर्विंद केजरिवाल को सत्ता से हटाना है तो चुनाव लड़के तो भारती जनता पार्टी नहीं हरा सकती अर्विंद केजरिवाल को शड़ेंत्र करके सत्ता से हटाया जा सकता है और आम आदमी पार्टी के विधायकों ने एक-एक करके लगबग सबने एक बात अर्विंद केजरिवाल जी को कही कि अक्सर ये होता है कि अर्विंद केजरिवाल जी के उपर अलग-अलग तरीके से दबाव बनाके उनके उपर एक प्रेशर बनाया जाता है कि अब तो अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफ्तार कर लिया अब दिल्ली की सत्ता कैसे चलेगी अब तो मुख्य मंत्री जी को इस्तीफा देना पड़ेगा एक-एक विधायक ने अर्विंद जी को हाद जोड़ के कहा है कि भारतिय जन्ता पार्टी और प्रधान मंत्री तो चाहते हैं कि आप इस्तीफा दो और आपकी सत्ता ली जाए कुछ भी हो जाए चाहे जमीन से चले चाहे आसमान से चले चाहे पाताल से चले चाहे जेल से चले चाहे पुलिस कस्टडी से चले चाहे जुडिशल कस्टडी से चले अर्विंद केजरिवाल ही दिल्ली की सरकार चलाएंगे क्योंकि mandate अर्विंद केजरीवाल जी का है हम लोगों ने गली-गली जाके वोट अर्विंद केजरीवाल जी के लिए मांगा है मुक्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल जी बने सरकार अर्विंद केजरीवाल जी सलाए ये mandate ये आशिरवाद दिल्ली की जनता ने सिर्फ और सिर्फ श्री अर्विंद केज्रिवाल जी को दिया है और इस मेंडेट के साथ खिलवार करना या धोका देने का हक जो है किसी को नहीं है मेरी कई लोगों से बात हुई Constitutional Expert से भी बात हुई आज तक के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक Sitting Chief Minister को आप एक ट्राइल के बहाने जेल में डाल दें Conviction होती है एक अलग बात है कानून के अंदर और समविधान के अंदर ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि दिल्ली के या किसी भी राज्य की जनता का जो अधिकार है जो उनकी fundamental right है right to vote, right to elect, right to elect a government right to elect a popular Chief Minister इसको आप चैलेंज कर सके ये अधिकार जनता का है किसी समविधान की धारा में इस अधिकार के उपर कोई ऐसा अंकुष नहीं है कि मुख्यमंत्री जी को अगर ट्राइल के बहाने जेल में रखा जाए तो आप उनको इस्तीफा दिलवाएंगे इसलिए हम सब लोगों ने मुख्यमंत्री जी से कर्बद निवेदन किया है कि जैसे भी हो अफसर आएंगे जेल में हम कैबिनेट कुलीक से हम लोग बहुत खुश रहेंगे अर्विन जी जब बुलाएंगे हम लोग जाएंगे और मुझे लगता है जैसा महौल है बहुत जल्दी हम असली में जाएंगे कोई बहुत ज़रा देर नहीं है जिस तरीके की तैयारियां प्रदान मंत्री कर रहे हैं जल्दी बाकी कैबिनेट कुलीक्स भी मुखे मंत्री जी के साथ जेल में जाएंगे तो हो सकता है आतिशी जेल नंबर तू में हो मैं जेल नंबर वन में हूँ कोई जेल नंबर सिक्स में हो तो जब कैबिनेट मीटिंग होई करेगी तो आजाए करेंगी एक साथ कैबिनेट की मीटिंग करेंगे कैबिनेट का फैसला करेंगे मुख्य मंत्री जी को जब जरूरत होई करेंगी तो अफसरों को बुलाएंगे मीटिंग करेंगे फैसला किया जाएगा और हमारे विधायक साथी जो बाहर रह जाएंगे जितने भी वो लोग उस फैसले को बाहर कार्यानवित करेंगे दिल्ली के लोगों के काम मुख्य मंत्री जी रुकने नहीं देंगे मैं अब आतिशी जी से कहूंगा वो बताएं आज अर्विन केजरिवाल जी के साथ आम आदमी पार्टी के विधायक दल की मीटिंग हुई और सभी विधायकों ने अर्विन केजरिवाल जी को दिल्ली की जनता की राय बताए हम सब ने उनको बताया कि हम जिस गली में जाते हैं जिस पार्क में जाते हैं जिस कॉलनी में जाते हैं जिस आर्वियोस मिरने जाते हैं आज सब के जबान पे एक चीज है कि मोधी सरकार ने अब आम आदमी पाटी के साथ, अति कर दी है, सब ये कह रहे हैं, कि बार बार अगर केश होता है, अगर अरेस्ट होता है, जब होता है, तो आम आदमी पाटी वालों का ही होता, को भी जेल भेजने की धमकियां दे रहे हैं लेकिन आज दिल्ली की जनता देख रही है दिल्ली की जनता देख रही है कि वो एक आदमी जो दिन रात उनके लिए काम करता है उसके साथ अतिवाद हो रहा है तो सभी विधायकों ने अर्विन केजरिवाल जी को एक ही सुर में ब किया है कि वो अपना इस्तीफ़ा ना दे क्यूंकि आर्विंद केजुरीवाल को दिया और किसी जूट शडय ंंत्र से हम दिल्ली की जनता का यह 보सा नहीं चूटने देंगे चाहे कितने दिन भी मोदी सरकार अरविंद केजुरीवाल जी को जेल में रखने की कोशिश करे उनको मुख्यमंत्री चुना है वो जेल से ही दिल्ली के लोगों के मुख्यमंत्री रहेंगे हमने ये भी डिसकस किया कि हम कोट जाएंगे और कोट से पर्मिशन लेंगे कि कैबिनेट की मीटिंग्स जेल के अंदर हो सके जरूरत होगी तो सारे अफसर जाएंगे वहाँ पर ज जेल से भी दिल्ली की जनता के कामों को रुकने नहीं देंगे ये सारी बात होने के बाद मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल जी ने कहा है कि वो विधायकों से बादशीत के बाद अभी दिल्ली में जो आम आदमी पार्टी के कांसलर्स हैं उनसे भी चर्चा करेंगे पंजाब के मुख्यमंत्री पंजाब के विधायकों से भी चर्चा करेंगे देश भर में जो आम आदमी पार्टी का संगठन है उससे चर्चा करेंगे और विचार करेंगे इस प्रस्ताव पर जो दिल्ली के विधायकों ने दिया एक बात मैं और कहना चाहता हूं बहुत सारे लोग इस पर प्रश्ण भी करते हैं और आज दिल्ली में बहुत चर्चा है इस चीज़ की मैं पूरे सम्मान के साथ कहूंगा न्यायले के लिए कि पूरी मनी शिशोदिया जी की बेल के दौरान मननिय न्यायधीस जी ने जब जब एडी से मनी ट्रेल के बारे में पूछा बार बार पूछा पैसा कहां आया मनी शिशोदिया जी के पास पैसा कैसे आया मनी शिशोदिया जी के यहां क्या मिला मनी ट्रेल का क्या एविडेंस है जो गवाही तुम दिखा रहे हो वो तो आरोपियों की गवाही है वो दो मिनट भी ट्राइल में नहीं टिकेगी सब पत्रकारों ने और पूरी देश की जन्ता ने वो ट्राइल सुनी है अकबारों के माध्यम से पड़ी है एक भी मनी ट्रेल के सवाल का जवाब एडी के वकील सुप्रीम कोट को नहीं दे पाए यह मैटर ओफ रिकॉर्ड है यह दर्ज है इतियास में मगर उसके बावजूद जिस तरीके से मनीश जी की बेल डिनाए हुए है यह बहुत दुर्भाग्यपूर है और हमको इसका बहुत खेद है अब देखे इस से पहले जो उधारण है वो कन्विक्शन के बाद किसी के उपर आरोप साबित होने के बाद सजा के बाद किसी मुख्यमंत्री के जेल के जो है उधारण है किसी मुख्य मंत्री को अंडर ट्राइल इस तरीके से भेजने के उधारण भी कम है और मुझे नहीं लगता कि समविधान के अंदर इसकी कोई दिक्कत है और आतिशी जी ने जैसे बोला अगर जुरूत पड़ेगी तो जैसे मनिश शोदिया जी को जुरूत पड़ती है कई ब झाल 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 झाल